So what is up guys, welcome back to the channel and the world of unpredictability that is PUBG Mobile Esports और BGMI. So guys आज की वीडियो ना बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली है क्योंकि आज की वीडियो पे हम बात करने वाले हैं इंटरनेशनल World Championship से लेके pmpl Qualifiers के बारे में। इसके साथ साथ बात करेंगे TSM and Soul के मैटर के बारे में। एंड गाइस लास्ट पे आपको मैं गेमर्स की सैलरी के कुछ स्टैट्स बताने वाला हूं जो कि नंबर में बहुत ज्यादा इंसेन निकल कर आ रहे हैं। सो गाइस ओवरऑल वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली है, तो जल्दी से कर दो वीडियो को लाइक। इस वीडियो पे एम टारगेट है इन्फिनिटी, जितना आप करवाना चाहो, एंड कर सकते हो चैनल को सब्सक्राइब ऐसे ही स्पोर्ट रिलेटेड कंटेंट के लिए। सो गाइस सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं न्यू स्टेट। गाइस आपको पता है नया ऐप आया है के थ्रू, एंड गाइस इसका फर्स्ट ऑफिशियल टूर्नामेंट अभी कोरिया में हुआ था जिसका नाम था pubg mobile new state का ओपन चैलेंज, जो कि खत्म हो चुका है, जिसका विनर हमारे सामने बनकर आए हैं आपका अनदर लेवल, जिनको प्राइस पूल मिला है 167 के यूएस डॉलर का। So guys pubg mobile new state भी यहाँ पर फ्यूचर हो सकता है अगर हमको अच्छे वे में इनका इकोसिस्टम कॉम्पिटिटिव सिनारियो में देखने को मिला। इसमें आपका क्या व्यूज है कमेंट करके जरूर बताएं। सो गाइस सेकेंडली अब बात कर लेते हैं TSM वर्सेस Soul के Pan Matter के मामले में। सो गाइस रिसेंट में आपने नोटिस करा होगा मैक्सिमम स्क्रिम्स के अंदर Soul यहाँ पर पैन कर रही है TSM को एंड TSM यहाँ पर पैन कर रही है Soul को। सो, जिसके बाद ना आप में से काफी सारे फैंस के ना ये डाउट्स थे कि यहाँ पर ये दोनों टीम के बीच में चल तो चल क्या रहा है, दोनों एक दूसरे को पैन क्यों कर रही है। सो गाइस जिसके बाद दोनों टीम के जो मैनेजर्स है उन्होंने यहाँ पे स्टोरी शेयर करी है, जो रिप्लाई आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है। एंड चीजें गाइस ये क्लियर है, ये बस आपकी जस्ट एक इन गेम राइवलरी है जो दोनों टीम के बीच में है। सेकेंडली गाइस कहा गया है इसको हेल्थी वे में लेना। सो गाइस एक चीज मैं मेंशन कर देता हूं, जो पास्ट में भी सिनारियो हुए जब भी पैन एंड फिस्ट होता था तो गाइस फैन के थ्रू ही चीजें आपकी हिट लेवल पे जाती थी, क्योंकि गाइस जब चीजें हेल्थी वे में होती है वो ठीक है, एक बॉर्डर लाइन होती है, जब उसको क्रॉस कर देते कहीं फैंस तो वो चीजें हेट में चले जाती है। तो पहले ये चीजें क्लियर कर दी गई है कि इन गेम राइवलरी है, इन अ पॉजिटिव वे में चीजें हो रही है एंड हेल्थी वे में लेना है। एंड गाइस कहीं ना कहीं ये चीजें जब हेल्थी वे में होती है तो एज अ ऑडियंस भी सही रहती है, एक ऑडियंस का इंटरेस्ट रहता है दोनों टीम के बीच में फाइट देखने के लिए भी। एंड गाइस इसमें आपके क्या व्यूज रहने वाले हैं एक बार कमेंट करके जरूर बताना। तो गाइस थर्डली यहाँ पर बात कर लेते हैं pmpl Qualifiers के बारे में। सो गाइस जैसा आप सभी को पता है रेस टू पीएमजीसी के लिए क्वालिफायर्स कितना इंपॉर्टेंट है and first ever time Pakistan region का इंडिविजुअली pmpl हो रहे हैं। तो गाइस उनके क्वालिफायर्स का डे टू खत्म हुआ है जिसकी ओवरऑल स्टैंडिंग आपकी स्क्रीन के सामने आ रही है। सो गाइस डे टू खत्म होने के बाद फर्स्ट रैंक पे आपको दिखने वाली है टीम क्वर्टी, 133 पॉइंट के साथ इंसेन डोमिनेशन देखने को मिल रहा है। इसके बाद गाइस आपको दिखने वाली है यहाँ पर मीटर शॉट की टीम, देन आपको दिखने वाली है three X E sports fifty two X rage की टीम। ये टॉप फोर टीम्स है, बाकी की रैंकिंग्स गाइस आप अपनी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं। एंड गाइस अगर बात की जाए टॉप 17 टीम्स यहां से PMPL सीजन 5 के लिए जाने वाली है। इसका मतलब क्या है कि टीम के पास बहुत ही अच्छी यानी यहाँ पर बेटर अपॉर्चुनिटी है। एंड गाइस क्या लग रहा है कौन कौन सी टीम क्वालिफाई होंगी एंड कौन सी नहीं होगी, कमेंट करके अपने व्यूज जरूर बताना। सो गाइस अब बात कर लेते हैं यहाँ पर World Esports Championship के बारे में। सो गाइस जैसा आप सभी को पता है ये साल हमारा ई स्पोर्ट के लिए बहुत बड़ा है, बंडल ऑफ टूर्नामेंट्स हमारे इस साल हो रहे हैं, रोड मैप हमारे सामने आ चुका है, जिसके बाद एशियन गेम्स भी होना है मेडल इवेंट के लिए, कॉमनवेल्थ गेम होने वाला है, एमएससी होगा, पीएमजीसी होने वाला है। सो गाइस काफी बड़ा हमारा रोड मैप है। एंड गाइस एक और टूर्नामेंट इसमें इंक्लूड हो चुका है जो कि आपका World Esports Championship, जिसमें यहाँ पे पबजी मोबाइल को भी रखा गया है, जो कि यहाँ पर होने वाला है IESF के थ्रू, जो है हमारा the International Esports Federation, जहां पे आपकी 120 प्लस आपके नेशंस जो है एक्सपेक्टेड यहां पर पार्टिसिपेट करने वाले। सो गाइस एक और टूर्नामेंट ऐड हो चुका है, ई स्पोर्ट होने वाला है इस बार नेक्स्ट लेवल। इसमें आपके क्या व्यूज है कमेंट करके जरूर बताएं। एंड इस टूर्नामेंट को लेके कुछ और अपडेट आएगी आपको चैनल पे मिल जाएगी, इसमें आपके क्या व्यूज है कमेंट करके जरूर बताना। सो गाइस यहाँ पर एक और बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है जो कि यहाँ पर गेमर से रिलेटेड है कि वो कितना अर्न कर लेते हैं per month. And guys number बहुत ज्यादा इंसेन है एंड शॉकिंग है, एंड आप में से काफी गेमर को मोटिवेट भी कर सकते हैं। सो गाइस यहाँ पर कहा गया है I have seen gamers making 30 to 50 lakh per month says, ये जो कहा गया है अश्विन सुरेश जी के थ्रू, जो कि फाउंडर है लोगों के। सो गाइस अगर इंटरव्यू हुआ था इनका इकोनॉमिक्स टाइम में, वहां पर इन्होंने ये चीज कही थी। सो गाइस इसमें आपके क्या व्यूज रहने वाले इंसेन नंबर पे एंड आपके क्या व्यूज है, कौन इतना कमाता है हमारी कम्युनिटी पे, एक बार कमेंट करके जरूर बताना। आज की वीडियो के लिए।